ये सर हम लोगों ने शुरुआत करी थी कोरोना काल से, तो उस टाइम पे हम लोग जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट खाना देते थे सबको, घर घर पहुंचाते थे जो भी कोविड के पेशेंट्स होते थे। उसके बाद जब हमने देखा कि ये खाने की दिक्कत तो बहुत ज़्यादा है, लोग पैदल चलते जा रहे थे लेकिन एक रोटी नहीं मिल पा रही थी उन्हें, तो हमने फिर ये अपनी फाउंडेशन बनाई और उसके बाद 11 जुलाई से हमने इसकी शुरुआत करी और 11 जुलाई से आज छः महीने हो चुके हैं और छः महीने में लगभग हम साठ हज़ार से ज़्यादा लोगों को अब तक खाना खिला चुके हैं। तो धन्यवाद जो आप हमारी आवाज़ हर जन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
नमस्कार, AIPPA में आपका स्वागत है। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, जो बात करता है प्रगतिशील राजनीति की, सामाजिक समस्याओं की, सामाजिक मुद्दों की। आज हमारे साथ मौजूद है आशीषा फाउंडेशन के फाउंडर संजीत मलिक, जो बदायूं में मात्र दस रुपये में भरपेट भोजन की व्यवस्था करा रहे हैं। आइए इन्हीं से जानेंगे कि किस तरह का ये जो सार्थक पहल की है, इसी के बारे में इनसे बातचीत करेंगे। संजीत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका AIPPA में।
सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने ये शुरुआत करी है। इस AIPPA के थ्रू हम लोगों की आवाज़ दूसरों तक पहुंचेगी, जो लोग हमें नहीं देख पा रहे हैं, नहीं मिल पा रहे हैं, नहीं जान पा रहे हैं, उन लोगों को भी पता लगेगा। तो इस शुरुआत के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारी आवाज़ हर जन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
संजीत जी, आज के ज़माने में आपने जो दस रुपये में ज़रूरतमंदों को भरपेट भोजन करा रहे हैं, ये कब से आपने शुरुआत की है और कितने लोगों तक आप इसको अब तक भोजन करा चुके हैं?
ये सर हम लोगों ने शुरुआत करी थी कोरोना काल से, तो उस टाइम पे हम लोग जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट खाना देते थे सबको, घर घर पहुंचाते थे जो भी कोविड के पेशेंट्स होते थे। उसके बाद जब हमने देखा कि ये खाने की दिक्कत तो बहुत ज़्यादा है, लोग पैदल चलते जा रहे थे लेकिन एक रोटी नहीं मिल पा रही थी उन्हें, तो हमने फिर ये अपनी फाउंडेशन बनाई और उसके बाद 11 जुलाई से हमने इसकी शुरुआत करी और 11 जुलाई से आज छः महीने हो चुके हैं और छः महीने में लगभग हम साठ हज़ार से ज़्यादा लोगों को अब तक खाना खिला चुके हैं।
जी। जैसे कि आज की तारीख में देखा गया है कि दस रुपये में जो चाय भी नहीं मिलती है, इतनी महंगाई में आप दस रुपये में भरपेट भोजन एक बहुत ही बड़ी सोच की बात है। तो ये इसकी प्रेरणा कहाँ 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 से मिली आपको?
सर ये एक्चुअली फ्री चलाने का सोचा था हम लोगों ने, लेकिन फ्री में आदमी का थोड़ा ऐसा लगता है कि कोई आदमी ले नहीं पाता है या कोई गरीब आदमी होता है तो उसे भी थोड़ा मान सम्मान लगता है अपना कि हाँ मैं कुछ दे के खा रहा हूँ। और दस रुपये में हम उसे भरपेट दे देते हैं तो वो भी एक हक से खा के जाता है कि हाँ मैं पैसे खर्च करके खा रहा हूँ, और उसका एक मान सम्मान बना रहता है और हमारे लिए एक थोड़ी सी मतलब अर्निंग हो जाती है उससे। तो एक तरीके से मान लीजिए कि दस परसेंट पैसा हमें मिल जा रहा है या बीस परसेंट पैसा हमें मिल जा रहा है, तो वो हमारे लिए भी हेल्प हो जा रही है उसके थ्रू।
तो आप जैसे बता रहे हैं कि आप इतने खर्चे में जो है दस परसेंट बीस परसेंट ही है, बाकी का जो आप संसाधनों की व्यवस्था है, जैसे खाना मसाला है, ये सब चीज़ें, ये व्यवस्था आप किस तरह से कर रहे हैं?
देखिए हमारे पास राशन वगैरह भी हमने ऐसा कुछ नहीं कर रखा है कि आप हमें पैसा ही दें या कुछ भी दें। हमने बोल रखा है कि आप राशन भी दे सकते हैं, आप हमें जिस तरीके का दाल देना चाहें, राजमा देना चाहें, छोले देना चाहें, जो भी ए टू जेड आप देना चाहते हैं, आप सामग्री हमें दे जाइए, हम उस सामग्री को बनवा देंगे। कुछ ऐसा नहीं है हमारे साथ कि हमें स्पेशली पैसा ही चाहिए, तो ऐसी डोनेशन आ भी रही है और बाकी हमारी जो कोर टीम है वो लोग भी अपनी तरफ से मदद कर रहे हैं लगातार, तो वो सारी चीज़ें अच्छे से चल पा रही हैं।
आपने कोर टीम की बात की, कोर टीम में आपके जो सभी लोग हैं, कितने लोग हैं कोर टीम में आपके?
कोर टीम में हमारे पास छः से सात आदमी हैं अभी, जो लोग लगातार मतलब कंट्रीब्यूशन में एक्टिव रहते हैं। वैसे तो हमारे पास तीस चालीस पचास लोग हैं जो हमारे एक्टिव मेंबर्स रहते हैं। हाँ, टाइम टू टाइम आने पे हमारे पास हैं लोग जो आ जाते हैं मदद के लिए। किसी भी तरीके की कोई समस्या अब तक हमने ऐसी फेस नहीं करी है। थोड़े चैलेंजेस रहते हैं, वो तो देखिए अब काम शुरू करा है तो उसकी वजह से रहते ही हैं।
अच्छा, जैसे आपने बताया कोर टीम के साथ आप काम भी कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि कुछ समस्याएँ आप धरातल पे देखते होंगे, कुछ आती होंगी, कुछ लोग हो सकता है विरोध भी करते होंगे, कुछ ऐसा भी होता होगा कि ये दस रुपये में जो भोजन कर रहे हैं इसके पीछे का क्या मामला है, तो उस समस्याओं के बारे में कुछ बताएं आप।
जी जी जी। समस्या इस तरीके की नहीं, लोगों की सोच की समस्या रहती है। आदमी सोचता है कि पता नहीं दस रुपये में ये क्यों खिला रहे हैं। कोई आदमी ये नहीं समझ पा रहा है कि आज की तारीख में बीस करोड़ लोग भूखे सो जाते हैं। इस चीज़ पे कोई ध्यान नहीं दे पा रहा है कि देश के अंदर आधी जनता तो भूखी सो जा रही है। आप बीस परसेंट तीस परसेंट आदमी तो आज की तारीख में एक रोटी नहीं मिल पा रही है उसे, ऐसे वो लोग भूखे सो रहे हैं। तो उन भूखों को अगर एक टाइम की रोटी मिल जाए, आप एक बार अगर इस काम में उतर के देखेंगे तो जिस दिन से आप वहाँ पे सेवा भाव से खड़े हो जाएंगे और जब आप देखेंगे कि वहाँ पे किस तरीके का आदमी आ रहा है, जो वहाँ पे उसके पास पैसे भी नहीं होते हैं। बहुत सी बार ऐसा होता है कि आदमी होता है, वो कहता है भाई साहब पैसे ही नहीं है मेरे पे, वो कान में आके कहता है और चुपचाप लेके चला जाता है। तो ऐसे लोगों को ही हमारा भोजन उपलब्ध कराने का मुद्दा है। कोई आदमी आता है तो वो दस की जगह चार रुपये देता है, कोई दो देता है, कोई सात देता है, कोई पाँच देता है और बड़े हक से खा के जाता है कि भैया मेरे पे नहीं है, मैं तो इतने ही दे पाऊँगा। तो उन लोगों को जब आप एक टाइम का दोगे तो एक आपको अलग खुशी मिलेगी उस चीज़ की, एक आपको लगेगा कि आपने कोई चीज़ करी है जीवन में।
ये आपने बताया कि जैसे कि दस रुपये तो आपने निर्धारित किए हुए हैं, लेकिन अगर कोई कम भी पैसे देता है तब भी आप उनको भोजन ज़रूर कराते हैं।
जी। भोजन हर एक आदमी को जो भी वहाँ आ जाता है और हमें ये दिखता है कि ये आदमी ज़रूरतमंद है, तो उस आदमी को हम भोजन भी करवाते हैं और अगर कोई आर्थिक मदद होती है तो वो भी करके भेजते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी आदमी को, एक भी आदमी जो वहाँ पे ज़रूरतमंद पहुँचा होगा उसे हमेशा ज़रूरत से वो पूरा करके तभी लौटा होगा वहाँ से, बिना उसके नहीं आया है।
तो जैसे आपने इस तरह से बताया कि आप कोई भी आएगा भोजन करके, कितने लोग आज की तारीख में आपके आशीषिया रसोई पे पहुंच रहे हैं जो भोजन कर रहे हैं?
आज की तारीख में लगभग आप देखेंगे तो 400 से 500 का डेली का एवरेज है आदमी का। जो हम लोग बनवाते हैं राशन वो इतना अप्रोक्सीमेट डेली हो जाता है। किसी दिन कम रहता है, किसी दिन ज़्यादा होता है, ऐसा हो जाता है किसी दिन जल्दी ख़त्म हो गया, किसी दिन लेट तक चलता रहा। लेकिन हाँ, भीड़ का जो एवरेज है वो 300 से 500 के बीच में रहता ही रहता है डेली का।
मैं आपके माध्यम से जानना चाहूँगा, आप इतनी अच्छी सार्थक सराहनीय पहल की हुई है, आप और लोगों को कैसे प्रेरित करेंगे कि इस तरह की कि आप युवा हैं और आपने इतने कम उम्र में आपने इतना अच्छा एक लिया है इनिशिएट, और लोगों को कैसे आप क्या कहते हैं प्रेरित करेंगे?
सर, हम लोग ज़्यादातर क्या करते हैं कि किसी भी जो भी हमारी टीम में हैं और जितने भी हमारे युवा साथी हैं, हम उन्हें सबको वहीं पे बुलवाते हैं, उनके हाथ से खाना दिलवाते हैं। तो थोड़ी सी महत्वाकांक्षा उनके अंदर जगती है कि हाँ, मैं आज कुछ अच्छा करके आया हूँ। तो फिर वो अपने और टीम को जाके बता रहे हैं। तो ऐसे करके युवा भी हमारे साथ जुड़ने की कोशिश कर रहा है कि हाँ अच्छा काम है, क्योंकि युवा को आज की तारीख में पता नहीं है कि क्या कंडीशन है और क्या नहीं है।
और किस हिसाब से हम लोग उन्हें खाना खिलवा रहे हैं। तो जब वो करते हैं उस काम को तो उन्हें बहुत अच्छा महसूस होता है और महसूस होने के साथ में उन्हें खुद में प्रेरणा मिलती है। काफ़ी लड़के ऐसे हैं जो ठीक है वैसे गलत होंगे, लेकिन वो वहाँ आके बड़ा खुश हो जाते हैं कि भाई साहब हम एक अच्छा काम करके आए हैं आज। तो वो सुधरने की उस राह पे भी हैं काफ़ी लोग। जो कोई भी होता है हम कहते हैं कि आओ और यहाँ पे आके काम करो, तो उन लोगों में एक खुशी होती है कि हम लोग भी कुछ अच्छा कर रहे हैं।
तो हमारे साथ मौजूद थे संजीत मलिक, जो आशीषा फाउंडेशन के अंतर्गत आशीषा रसोई के माध्यम से मात्र दस रुपये में बदायूं में भरपेट भोजन की व्यवस्था करा रहे हैं। इनसे हमने बातचीत की, इन्होंने अपनी जो पहल बताई कि उन्होंने जिस तरह से कोरोना काल में लोग भूखे रहे थे उनको देखते हुए उनको प्रेरणा मिली और उसके साथ अपने उन्होंने एक कोर टीम बना के अपने आशीषा फाउंडेशन के माध्यम से लोगों को दस रुपये भरपेट भोजन कराने की व्यवस्था करा रहे हैं। AIPPA के इस मंच में हम और भी लोगों को आपको रूबरू कराते रहेंगे। देखते रहिए AIPPA.